किसी भी mathematical या फिर chemistry के फार्मूला को लिखने के लिए यानि सबस्क्रिप्ट या सुपरस्क्रिप्ट अप्लाई करने के लिए करें क्या आप दिसकते हैं होम बटन में आने के बाद यह font वाला जो section है यहाँ पर x के नीचे सबस्क्रिप्ट लगा हुआ यानि x2 लगा हुआ है और यहाँ पर x square लगा हुआ है तो यह हम कैसे apply करेंगे जैसे मैं x में जाता हूँ अब यहाँ पर एक shortcut की so हो रही है और यहाँ पर आने पर भी एक shortcut की so हो रही है ठीक है अब करें क्या जैसे कि यह लिखा हुआ है h2so4 यह लेकिन सही तरीके से नहीं लिखा हुआ है नहीं यह x2y2 यानिकि यह था x square प्लस y square अब से सही सरीके से कैसे लिखेंगे तो चलिए भी करते है क्या है से पहले इस दो को हम कर लेते हैं select और इस चार को भी select कर लेते हैं ठीक है यहां पर इसको select कर लेंगे और यहां पर यह दो है इसे select कर लेंगे, select करने के बाद control के साथ shift और फिर equal दबाएंगे देखे, ये super script में apply हो गया, ठीक है इसी तरह से यदि हम, हमें super script में sub script करना है तो इसे select करने के बाद देखे, x2 था न, ये, इसे हटा भी सकते हैं, लगा भी सकते हैं यहां से भी select करके हम इसे apply कर सकते हैं Thanks for watching